नमस्कार, Education India पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं PTET 2 years BEd के कॉलेज अलॉटमेंट लेटर के बारे में। आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस प्रकार से आपको पीटीईटी का कॉलेज अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करना है। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दिखाई जाएगी, इसीलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें। अब आइए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस प्रकार से आपको PTET college allotment letter download करना है। तो आपको बता दें, कॉलेज अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने के लिए आपको गूगल क्रोम या अन्य कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है education India live dot com. आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है education India live dot com. Google में ये सर्च करते ही आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज आएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर वाली वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। वेबसाइट कुछ इस प्रकार से आपके सामने ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जैसे आप थोड़ा सा नीचे की ओर आएंगे तो देख पाएंगे PTET College Allotment List 2023। आपको इस लिंक पर क्लिक करना है और इस पोस्ट को ओपन कर लेना है। पोस्ट आपके सामने कुछ इस प्रकार से ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जब आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे PTET 2 Year College Allotment List 2023 direct link. आपको क्या करना है, आपको इस डायरेक्ट लिंक पर क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा प्रिंट अलॉटमेंट लेटर। इस प्रिंट अलॉटमेंट लेटर के बटन पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपने रोल नंबर फिल करने हैं और यहाँ पर आपको अपनी काउंसलिंग आईडी फिल करनी है। काउंसलिंग आईडी आपको अपने रिजल्ट में देखने को मिल जाएगी। रिजल्ट में आप काउंसलिंग आईडी देखेंगे और यहाँ पर आप फिल कर देंगे। उसके बाद नीचे आएंगे और यहाँ आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ को फिल करना है। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है उस डेट ऑफ बर्थ को यहाँ से आप क्या करेंगे, यहाँ से आप फिल कर देंगे। डेट ऑफ बर्थ फिल करने के बाद आपको पेमेंट ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको पेमेंट ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है जो कि आपने काउंसलिंग करते वक्त सेलेक्ट किया था, यानी काउंसलिंग करते वक्त जिस मोड से आपने ऑनलाइन जो पेमेंट है वो पे किया था उस ऑप्शन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने कॉलेज अलॉटमेंट की जानकारी आ जाएगी। ऊपर यहाँ पर आप अपनी बेसिक डिटेल देख पाएंगे और उसके नीचे आपको देखने को मिलेगी अलॉटेड कॉलेज और कॉलेज का एड्रेस। आपको बता दें, अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने के लिए आपको प्रिंट अलॉटमेंट लेटर का एक बटन देखने को मिल रहा है, लेकिन उससे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको अपनी जो भी यूजी की मार्कशीट है तीनों पार्ट की वो मार्कशीट अपलोड करनी है। इसके अलावा यहाँ पर आपको hand written self declaration upload करना है जिसका फॉर्मेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। ये जो जानकारी है वो आप जो सेल्फ डिक्लेरेशन के अंदर है वो आपको लिखनी है हाथ से और उसके बाद यहाँ पर अपलोड कर देनी है, जो कि आपको फॉर्मेट यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसके अलावा आपको अपना एक सेल्फ लेटेस्ट फोटो अपलोड करना है। इस फॉर्म के अलावा जो भी अभी आपने फोटो लिया है अपने फोन से हो सकता है उसे अपलोड कर देना है।
और उसके अलावा आपको ओबीसी एनसीएल का सर्टिफिकेट अपलोड करना है और उसके बाद आपको अपलोड डॉक्यूमेंट करके प्रिंट अलॉटमेंट लेटर पर क्लिक कर देना है। आपका अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड हो जाएगा, जिसकी आपको आवश्यकता होगी अपने अलॉटेड कॉलेज के अंदर। ये थी पूरी जानकारी PTET 2 years BEd के कॉलेज अलॉटमेंट लेटर को लेकर। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो का आप लाइक और शेयर अवश्य करिएगा और साथ ही ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।